रचना के आधार पर वाक्य भेद, ध्यान रखना, हम लोग पढ़ रहे वाक्य के कंस्ट्रक्शन यानी कि उसकी रचना कैसे की जाती है और रचना के आधार पर कितने प्रकार के वाक्य बनते हैं। सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको सिंपली पहले उसको समझना है, फिर उसके बाद फिर उलझना है। उलझने से अगर कॉन्सेप्ट समझ है तो आप उलझेंगे ही नहीं, और कॉन्सेप्ट ही हाथ से निकल गया है तब आप उलझेंगे 101%। हमने इससे पहले 2 यूनिट कंप्लीट किए हैं व्याकरण की। पहला वर्ण विचार, फिर उसके बाद में शब्द विचार। भाषा की सबसे छोटी अपने आप में संपूर्ण इकाई है जिसके टुकड़े नहीं हो सकते, वो है वर्ण। उसके बाद हमने पढ़ा वर्णों को एक व्यवस्थित समूह में जब हम जमाते हैं और उससे कोई एक अर्थ निकलता है तो उसे शब्द कहते हैं। अब शब्दों का व्यवस्थित और एक अर्थ देने वाला जो समूह होता है वो कहलाता है वाक्य। एक question PGT Hindi female category में सुबह के शिफ्ट में पूछा गया था, वाक्य में प्रयुक्त शब्द कहलाते हैं। नहीं, क्वेश्चन ये था, जब कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है तब वह कहलाता है। ध्यान रखिए, ऑप्शन बड़े तगड़े ऑप्शन थे, बहुत ज्यादा कंफ्यूज करने वाले। जब कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है तब वह कहलाता है। ऑप्शन में था पद, पदबंध, शब्द और शब्दांश। चारों ही ऑप्शन अपने आप में कंफ्यूज करने वाले थे। बताओ क्या हो सकता है? पद, पदबंध, शब्द या शब्दांश?
पद सर।
करेक्ट। पदबंध क्यों नहीं फिर?
ये क्वेश्चन किया था एक बार
क्वेश्चन क्या किया था?
अपने की,
अच्छा, डिस्कस किया था। पदबंध क्यों नहीं है फिर?
क्योंकि कई पद होंगे तब पद बंद बनेगा ना सर।
करेक्ट, यही ये बेसिक चीज है जो आपके दिमाग में होनी चाहिए। पदबंध का मतलब क्या हो गया? दो से ज्यादा शब्द, अगर उनको अंडरलाइन किया हुआ है इसका मतलब वो क्या है? पदबंध है। पदों का एक बंध है, पदों का एक युग्म है, पदों का एक समुच्चय है। ध्यान रखना, वो पदों का समुच्चय इसलिए क्योंकि वाक्य में प्रयुक्त हो चुके हैं। वाक्य में प्रयुक्त शब्द को क्या कहा जाता है? आंसर था पद, ना कि पदबंध।
जैसे शब्दों का समूह तो है ये, बच्चे, मैदान, खेल, शब्दों का समूह तो है। मे भी हो सकता है सामने वाले को ये तीन शब्द बोलने से समझ में भी आ जाएंगे। जैसे मान लीजिए कोई ऐसा आदमी जो Hindi नहीं जानता है सही ढंग से, कुछ टूटी फूटी जानता है, और वो ये सेंटेंस इस तरीके से बोलता है, बच्चे मैदान खेल है, तो हम समझ जाते हैं कि ये आदमी बात कर रहा है मैदान में खेलने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन 100% शुद्ध अर्थ जो है वो कन्वे नहीं हो पा रहा, वो अर्थ हम प्राप्त नहीं कर पा रहे। इस अर्थ को प्राप्त करने के लिए हमें कुछ और चीज़ों की आवश्यकता होती है, जैसे सहायक क्रिया, जैसे परसर्ग इत्यादि का प्रयोग। ये सारी चीजें मिल करके वाक्य को क्या करती है, सार्थकता प्रदान करती है। अब यही वाक्य बन जाता है जब सार्थक समूह के रूप में कन्वर्ट होता है, जब हम इसमें परसर्ग इस्तेमाल करते हैं, सहायक क्रियाएं इस्तेमाल करते हैं और वाक्य को संपूर्ण करते हैं, तब पूरा का पूरा अर्थ जो है वो स्पष्ट होता है। जैसे बच्चे मैदान में, ये नया जुड़ा, खेल रहे हैं, यहाँ पर दो चीजें आ गई, ये परसर्ग आ गया और ये सहायक क्रिया आ गई। अब ये वाक्य संपूर्ण हुआ है। अब ये वाक्य एक अर्थ तक आपको पहुंचा पाने में समर्थ है। क्यों? क्योंकि ये सार्थक शब्दों का समूह बन गया। इससे पहले शब्दों का समूह तो था लेकिन सार्थक रूप से नहीं था। उसका सीक्वेंस, उसका स्ट्रक्चर, उसका कंस्ट्रक्शन इस प्रकार से था कि आपको 100% शुद्ध अर्थ तक नहीं पहुंचा सकता। लेकिन अब परसर्ग इत्यादि का प्रयोग करने से वो 100% शुद्ध एक अर्थ की तरफ आपको ले जाता है। ये वाक्य का निर्माण हुआ। अब इस निर्माण से जुड़े हुए वाक्य के तीन प्रकार होते हैं, उन्हीं को हम आज डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले वाक्य में क्या क्या अंग होते हैं, घटक क्या होते हैं। वाक्य भी कुछ चीजों से मिलकर बनता है। कोई भी चीज जो है उसका निर्माण कुछ चीजों के मिलने से होता है। और वाक्य के घटक से भी मेरे हिसाब से आपके क्वेश्चन आए होंगे, एक आधा क्वेश्चन तो होगा, उद्देश्य या विधेय से जुड़ा हुआ कोई ना कोई क्वेश्चन तो पेपर में आया ही होगा।
हाँ जी सर, आए थे।
तो जिन जिन अवयवों से वाक्य को कंस्ट्रक्ट किया जाता है वही वाक्य के अंग होते हैं। हर वाक्य में मुख्यतः दो अंग प्रमुख होते हैं, एक तो कर्ता उपस्थित रहेगा या क्रिया उपस्थित रहेगी। ये दो मुख्य अंग हैं। अब हो सकता है अपवाद स्वरूप कोई सेंटेंस आ जाए जिसमें कर्ता नहीं हो, क्रिया ही हो, ऐसे अपवाद है। अन्यथा वाक्य में कर्ता और क्रिया उपस्थित रहेंगे।
जैसे अब सिर्फ और सिर्फ मान लीजिए, जैसे अभी पिछली स्लाइड में आपने देखा होगा एक सेंटेंस लिखा हुआ था चलिए, ये भी वाक्य है, लेकिन इसमें कर्ता तो नहीं, कर्ता हिडन है, छिपा हुआ है। सुनने वाला जो व्यक्ति है इस सेंटेंस को, उसके लिए जो व्यक्ति बात कर रहा है, जो व्यक्ति इस बात को बोल रहा है, जो व्यक्ति इस वाक्य को बोल रहा है, उसने अपने आप को इस वाक्य में रिप्रेजेंट नहीं किया, लेकिन बोल तो रहा है, कोई ना कोई तो कह रहा है चलिए, तभी तो अगले व्यक्ति तक अर्थ पहुंच पा रहा है, अन्यथा पूरा अर्थ नहीं पहुंच पा रहा है। इस तरीके के कुछ एग्जाम्पल जो है वो अपवाद स्वरूप होते हैं, जहां पर कर्ता हिडन होता है, क्रिया फिर भी मौजूद है। साधारणतः वाक्य में दो पद आपको देखने को मिलते हैं निश्चित रूप से। कुछ ऐसे हैं जैसे चलिए या ना, अपने आप में संपूर्ण वाक्य है ना, लेकिन कर्ता हिडन है, छिपा हुआ है, बोलने वाला ही है। ऐसे कुछ अपवाद है, बस कुछ एक शब्द ही ऐसे हैं जो अपने आप में वाक्य की संपूर्णता बोध करवाते हैं। जैसे कुत्ता आया, पुस्तक मिली, मोहन बोला इत्यादि, इस प्रकार के वाक्य जिसमें दो पद आपको देखने को मिलते हैं। ये दो जो अलग अलग अंग होते हैं, ये जो दो अलग अलग अव्यय होते हैं, कर्ता और क्रिया, यही वाक्य को निर्माण करने में, कंस्ट्रक्ट करने में मदद करते हैं। और इनका एक अलग व्याकरणिक नाम है जिसको हम उद्देश्य और विधेय के रूप में पहचानते हैं। उद्देश्य यानी कि कर्ता और विधेय यानी कि क्रिया या क्रिया के आसपास की चीजें। सब्जेक्ट जो होगा वाक्य का, वो वाक्य का उद्देश्य होगा। जैसे आपको एक दिन पहले एक एग्जाम्पल दिया था, सचिन ने सचिन लिखा हुआ, ठीक है, ए लगाए लगाए तो युवराज ने, लेकिन एग्जाम्पल दे दिया। अब बताओ इस वाक्य में उद्देश्य क्या है?
सचिन सचिन ने।
करेक्ट, कोई ऑब्जेक्शन नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर ये सारी चीजें नहीं बताने से पहले अगर ये सेंटेंस आपके सामने रखा होता तो मैक्सिमम लोग यही कहते इस वाक्य का उद्देश्य तो छक्के लगाना है। ये वाक्य का उद्देश्य नहीं है, कर्ता का उद्देश्य हो सकता है।
बात समझ में आ रही? कर्ता का उद्देश्य हो सकता है, वाक्य का उद्देश्य कौन है? वाक्य का कर्ता। वाक्य में हमेशा उद्देश्य वाक्य का कर्ता ही होता है, क्योंकि कर्ता के बारे में ही वाक्य बात कर रहा है कि कर्ता क्या क्रिया करता है। इस चीज को दिमाग में अच्छे से बिठाना, वाक्य का उद्देश्य हमेशा वाक्य का कर्ता ही होता है और क्रिया उसकी क्या होती है? विधेय होती है। क्या काम कर रहा है कर्ता, क्या कर रहा है, ये विधेय कहलाता है। कौन कर रहा है, ये वाक्य का उद्देश्य है। क्या कर रहा है, ये वाक्य का विधेय है। अब एक और चीज जो कई बार कुछ परीक्षाओं में पूछ ली जाती है, बार भी शायद हो सकता है कोई क्वेश्चन आया होगा, किसी किसी परीक्षा में सीधा पूछा जाता है कर्ता का सॉरी उद्देश्य का विस्तार क्या है। तो वाक्य में कर्ता के साथ कोई परसर्ग लगा हुआ है वो उद्देश्य का विस्तार होता है। जैसे यहां पर सचिन ने, ये क्या हो गया? उद्देश्य का विस्तार। कर्ता के साथ यानी कि उद्देश्य के साथ में जो कुछ भी जुड़ा हुआ है, मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर ने, वो पूरा का पूरा क्या हो गया? उद्देश्य प्लस उद्देश्य का विस्तार। या इसके आगे पीछे कुछ भी जोड़ लीजिए, man of the match Sachin ने, ये संपूर्ण रूप से क्या हो गया? कर्ता प्लस सॉरी उद्देश्य प्लस उद्देश्य का विस्तार। 6 छक्के लगाए, ये हो गया विधेय और विधेय का विस्तार। लगाना क्रिया है, विधेय यही है, लेकिन 6 छक्के इसके साथ में जुड़ा हुआ है। क्या लगाए? 6 छक्के लगाए। कर्म है ये, कर्म किसके साथ जुड़ा हुआ है? विधेय के साथ। क्लियर? वाक्य का उद्देश्य कौन होता है? वाक्य का कर्ता। विधेय क्या है? वाक्य में होने वाली क्रिया। कर्ता क्या काम कर रहा है, ये वाक्य का विधेय होता है। वाक्य के ये दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य और दूसरा विधेय। उद्देश्य किसे कहेंगे? सब कुछ लगभग बता दिया आपको।
जिसके बारे में बात की जा रही है वाक्य में, किसी व्यक्ति या वस्तु के बारे में, किसी के भी बारे में जो कुछ भी कहा जा रहा है उसे वाक्य में उद्देश्य कहते हैं। इसके अंतर्गत कर्ता आता है और कर्ता का विस्तार आता है। जैसे उसके लिए कोई विशेषण अगर इस्तेमाल किया जाता है, जैसे मास्टर ब्लास्टर, संबंध बोधक शब्द अगर इस्तेमाल हुआ है तो वो, भावसूचक कोई शब्द इस्तेमाल हुआ है तो वो, ये सारे के सारे आते हैं विस्तार में। कर्ता यानी कि उद्देश्य प्लस उद्देश्य का विस्तार। कर्ता से जुड़ा हुआ कोई भी परसर्ग है, कोई विभक्ति है, कोई विशेषण इत्यादि है, वो सब आता है उद्देश्य के विस्तार में। और वाक्य का कर्ता उद्देश्य होगा। विधेय क्या है? उद्देश्य के बारे में ध्यान रखना, जिसके बारे में कुछ कहा जाए वो है उद्देश्य, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जाए उसे क्या कहेंगे? विधेय कहेंगे। एक क्वेश्चन पता नहीं किसने स्क्रीनशॉट लेके शेयर किया था, शायद अपने ही ग्रुप में किया था या कहीं और किया था।
सर मैंने किया था।
उसमें क्या पूछा था?
सर उसमें वाच्य से संबंधित था, कर्तृवाच्य, क्रमवाच्य। हाँ सर, मैंने वही किया था।
वाक्य का प्रश्न था पहले, एग्जाम से पहले।
सर वाक्य। अच्छा।
एग्जाम से पहले किसी ने एक स्क्रीनशॉट शेयर किया था और पूछा था कि क्या ये क्वेश्चन सही है, क्या हो सकता है अपने ग्रुप में नहीं किसी और ग्रुप में पूछा हो, ऐसे मुझे ध्यान ना आ रहा। उद्देश्य के विषय में जो कुछ भी कहा जा रहा वाक्य में उसे विधेय कहते हैं, और जिसके बारे में बात की जा रही है वो उस वाक्य का उद्देश्य होता है। विधेय के अंतर्गत क्रिया आती है, क्रिया का विस्तार आता है, यानी कि उद्देश्य का विस्तार ही है। कर्म आता है और कर्म का विस्तार आता है। कुल मिलाकर क्रिया, कर्म, ये सब विधेय में आते हैं, और इनको बढ़ाने के लिए या इनको वाक्य में संपूर्णता देने के लिए जो कुछ भी शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, अतिरिक्त शब्द, वो कहलाते हैं विधेय का विस्तार। उद्देश्य के लिए कोई विशेषण, कोई संबंध बोधक शब्द इत्यादि इस्तेमाल किया जाता है, वो कहलाते हैं उद्देश्य का विस्तार, जो कि सिर्फ कर्ता से लिंक होंगे और क्रिया, कर्म इत्यादि से लिंक जो भी शब्द, परसर्ग इत्यादि इस्तेमाल किए जाते हैं वो सारे के सारे होते हैं विधेय का विस्तार। ये कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सेट होना चाहिए। अब आपका कोई भी क्वेश्चन उद्देश्य, विधेय, उद्देश्य का विस्तार, विधेय का विस्तार से आएगा, किसी भी टाइप का क्वेश्चन, ये दो टर्म दिमाग में रखना, आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। पहली ये वाक्य में जिसके बारे में बात की जाए वो होता है उद्देश्य।
और उस उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जा रहा है वो होता है विधेय। उद्देश्य का विस्तार क्या होता है? कर्ता के साथ में अगर कोई परसर्ग जुड़ा है, परसर्ग का मतलब विभक्ति जुड़ी हुई है, कर्ता के बारे में कोई विशेषण इस्तेमाल हो रहा है, धाकड़ बल्लेबाज सुरेश रैना, अब ये क्या है? उद्देश्य का विस्तार, धाकड़ बल्लेबाज। कर्ता कौन हो गया? सुरेश रैना। उद्देश्य पूछा जाए तो सुरेश रैना, उद्देश्य का विस्तार पूछा जाए तो धाकड़ बल्लेबाज। भाषाविद, कोई भी आदमी का नाम दे दीजिए, जैसे हरदेव बाहरी, भाषाविद हरदेव बाहरी की नई पुस्तक बाजार में उपलब्ध है। भाषाविद ये क्या हो गई? कर्ता की विशेषता है, उसका विशेषण इस्तेमाल किया है, ये उद्देश्य का विस्तार है। उद्देश्य कौन हुए? हरदेव बाहरी, क्योंकि वही इस वाक्य में कर्ता है। करेक्ट। क्रिया, कर्म, क्रिया का विस्तार, कर्म का विस्तार, ये सब विधेय के अंतर्गत आते हैं। इसके बारे में बात की जाए, उदाहरण देखिए, आपको और ज्यादा क्लियर होगा। मोहन बीमार है, उद्देश्य कर्ता, कर्ता कौन है? मोहन। बीमार है, ये वाक्य का विस्तार है। उद्देश्य के अतिरिक्त बाकी उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जा रहा है वो विधेय के अंतर्गत आता है, प्लस विधेय का विस्तार होता है। ये क्या हो गया? विधेय। राम उठा, उठा क्रिया है, राम उठा, राम इस वाक्य का कर्ता है, इसलिए वो उद्देश्य है और ये इसका विधेय हो गया। कुत्ता भागा, कुत्ता कर्ता है, उसने क्रिया क्या की? भागने की, तो भागना क्या हो गया? विधेय हो गया। अब जैसे यहां ऐसे आ जाता, मान लीजिए कुत्ता भाग गया है, तो ये भाग गया है ये भी किसमें आता? विधेय के विस्तार में। सीता पुस्तक लिखती है, कर्ता कौन? सीता, तो उद्देश्य सीता। मान लीजिए अगर मैं सीता के आगे कोई विशेषण इस्तेमाल कर रहा हूं, तो उदाहरण के लिए मैं विशेषण इस्तेमाल कर लेता हूं, अंकित की बहन सीता पुस्तक लिखती है। ये अंकित की बहन क्या है? इस कर्ता की विशेषता हो गई। सीता कौन? जो अंकित की बहन है। कर्ता कौन है? वही है, सीता ही है। लेकिन इससे पहले मैंने जो विशेषण इस्तेमाल किया है वो क्या हो गया? उद्देश्य का विस्तार।
और यहाँ लिखती विधेय है, लिखना क्रिया है और क्रिया विधेय होती है। पुस्तक लिखती है, ये सब क्या हो गया? ये सब हो गया विधेय का विस्तार। क्या लिख रही है मान लो ऐसा होता वाक्य, तो ये सारा का सारा विधेय का विस्तार। क्लियर? एक चीज जो ध्यान में रखनी है आपको, कई बार ये कंफ्यूज करती है, वाक्य में चाहे कितने ही पद क्यों ना हो, वे या तो उद्देश्य के अर्थ का विस्तार करने वाले होंगे या विधेय के अर्थ का विस्तार करने वाले होंगे, उससे बाहर कुछ भी नहीं होता, क्योंकि वाक्य के दो ही घटक होते हैं, दो ही अंग होते हैं, विधेय, विधेय का विस्तार, उद्देश्य, उद्देश्य का विस्तार। इसके बाहर वाक्य कुछ भी नहीं होता। क्लियर? जैसे अभी मैंने ये एग्जाम्पल दे दिया है, मोहन का भाई श्याम घर गया। बात किसके बारे में की जा रही है? श्याम के बारे में, ना कि मोहन के बारे में। ये क्या है? इस श्याम के लिए विशेषण इस्तेमाल हुआ। घर गया, क्रिया क्या है? गया। ये क्या हो गया? वाक्य का उद्देश्य श्याम, उद्देश्य का विस्तार मोहन का भाई, और विधेय क्या है? गया, और विधेय का विस्तार घर। कर्म विधेय के विस्तार में सम्मिलित होगा, क्रिया विधेय होगी। क्लियर हुआ ये? क्या यहां तक कोई डाउट है?
Clear sir.
आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट होना चाहिए। आपके अगर मान लो डाउट होता है पेपर में, क्योंकि पेपर में आपके पास कोई सा भी जो है उदाहरण आ सकता है। अब आपको क्या करना है, अपना कॉन्सेप्ट जिस उदाहरण से क्लियर है उस उदाहरण को तुरंत लिख दीजिए, ताकि दिमाग में वो रिकॉल होगा, यहाँ ये था, यहाँ ये है, वहाँ ये था, यहाँ ये है। अब ऐसी स्थिति में सही उत्तर क्या होगा, क्योंकि आपको चूज करना है एक परफेक्ट आंसर, एक बिल्कुल सटीक जवाब। ऑप्शन वाले जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें आपको सटीक जवाब ढूंढना होता है, आसपास का जवाब तो होता ही है, लेकिन सटीक जवाब देने वाला जो है 2 नंबर उसको मिलते हैं, या पूरे में से पूरे नंबर उसको मिलते हैं, अदरवाइज सीधे माइनस में जाते हैं अगर आसपास का आंसर दिया तो। उद्देश्य नॉर्मली पहले रखा जाता है और विधेय सामान्यतः बाद में रखा जाता है।
साधारणतया उद्देश्य का विस्तार उद्देश्य से पहले होता है। परसर्ग अगर इस्तेमाल होता है, जैसे यहाँ ऐसे होता, मोहन के भाई श्याम ने पत्र लिखा। अब ने आया है तो ये उद्देश्य के विस्तार में ही सम्मिलित होगा। लेकिन साधारण से अगर देखा जाए, साधारणतया वाक्य में उद्देश्य पहले आता है और उस उद्देश्य का विस्तार भी उद्देश्य से पहले होता है। विधेय बाद में आता है और विधेय का विस्तार विधेय से पहले या बाद में आसपास कहीं होता है, कर्म के रूप में और सहायक क्रिया के रूप में। बस आपको ये ध्यान रखना, हो सकता है कर्म पहले ही इस्तेमाल किया गया हो, सहायक क्रिया बाद में इस्तेमाल की गई हो, ऐसा भी हो सकता है। ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं। मेरा शत्रु भागा, बात किसके बारे में की जा रही है? शत्रु के बारे में। ये मेरा क्या है? उद्देश्य का विस्तार है जो कि उद्देश्य से पहले आया है। भागना क्या है? क्रिया है, तो सामान्य सा ये विधेय है। फिर हनुमान ने लंका में आग लगा दी, बात किसके बारे में की जा रही है? हनुमान जी के बारे में, कर्ता ने। अब ये वीर क्या विशेषण है, तो ये उद्देश्य का विस्तार हो गया। नए शब्द भी क्या है? उद्देश्य का विस्तार ही है। अगर एग्जैक्ट उद्देश्य पूछा जाए तो हनुमान, ऑप्शन में कई बार हनुमान नहीं होगा, हनुमान ने होगा, तब आपको हनुमान ने टिक करना है। लंका में आग लगा दी विधेय है, आग लगाना ये मुख्य क्रिया है, ये कर्म आ गया। परिश्रमी व्यक्ति सफल होता है या रहता है, बात किसके बारे में की जा रही है? परिश्रमी व्यक्ति के बारे में, व्यक्ति के बारे में बात की जा रही जो परिश्रमी है, ये उसका विशेषण हो गया। उद्देश्य का विस्तार, उद्देश्य और ये विधेय। उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जा रहा है विधेय कहलाता है। अगर आपसे पूछा जाए विधेय का विस्तार क्या है, तो क्रिया के अतिरिक्त जो कुछ भी चीजें होती है, सहायक क्रिया, कर्म, कर्म के बारे में अगर कुछ लिखा हुआ है वो, उसके साथ में कोई विभक्ति इत्यादि इस्तेमाल हुई है, परसर्ग इस्तेमाल हुआ है, तो वो सारा विधेय का विस्तार होता है। जनरली उद्देश्य के विस्तार के बारे में तो क्वेश्चन पूछा जाता है, विधेय के विस्तार के बारे में क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, कम चांस रहता है। कोई सेंटेंस ऐसा ही फ्रेम कर दिया जाए जिसमें क्लियर हो तो वो ऑप्शन वाले में एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, अदरवाइज नहीं बनता है। रीजन की आगे पीछे करना पड़ता है, या फिर आपको कॉमा में शब्द देगा वो।
राम जल्दी उठा, इसके बारे में बात की जा रही है, राम के बारे में, तो वाक्य का उद्देश्य कौन? राम। विधेय क्रिया उठा, विधेय का विस्तार जल्दी। सीता पुस्तक लिखती है, बात किसके बारे में की जा रही है? सीता के बारे में। क्या करती है? लिखती है, क्रिया लिखना। विधेय क्या लिखती है? कर्म आया, तो विधेय का विस्तार। राम ने रावण को मारा, कर्ता कौन? राम। और क्रिया क्या? मारना, विधेय क्या हो गया? मारा। और इसके अलावा कर्म जो है वो विधेय के विस्तार में आएगा। I think अब कोई डाउट इस संबंध में नहीं होना चाहिए। बढ़े आगे,
हाँ जी सर।
क्या क्या चीजें दिमाग में रखनी है। पहली चीज, वाक्य के कितने घटक होते हैं? दो ही घटक होंगे वाक्य। घटक मतलब अंग, वाक्य के दो ही अंग होते हैं, उद्देश्य और विधेय। उद्देश्य का विस्तार हो सकता है, प्लस साथ में विधेय का विस्तार भी हो सकता है वाक्य में। उद्देश्य कौन होता है? जिसके बारे में वाक्य में बात की जाए वो उस वाक्य का उद्देश्य होता है, और उद्देश्य के बारे में जो कुछ भी कहा जाए वो उसका विधेय होता है। अब क्वेश्चन आता है तो उद्देश्य या विधेय के आसपास जो शब्द होते हैं वो क्या होते हैं? उद्देश्य से जुड़ा हुआ कोई भी परसर्ग, विशेषण, संबंध बोधक अव्यय इत्यादि होता है, वो उस उद्देश्य का विस्तार होते हैं। विधेय के बारे में जो कुछ भी परसर्ग इत्यादि या फिर कर्म इत्यादि होता है वाक्य में, वो सारा का सारा विधेय का विस्तार होते हैं। क्लियर? इससे ज्यादा कभी मत उलझना, कोई ऐसा एग्जाम नहीं है जिसमें इससे बाहर का कुछ पूछ लिया जाए, नहीं। अब आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करने से ये चीजें परफेक्ट बनती जाएगी, कॉन्फिडेंस आएगा। एग्जाम में हम क्या करते हैं, एक दो एग्जाम्पल देख के चले जाते हैं, और ऐसी स्थिति में हमारे पास में सामने नया, बिल्कुल नया फ्रेश एग्जाम्पल होता है, और वो एग्जाम्पल क्या करता है, हमें कंफ्यूज करता है, हमारे कॉन्फिडेंस को तोड़ देता है, और ऐसी स्थिति में हम गलत ऑप्शन को चूज करते हैं।
वाक्य के भेद, वाक्य के घटक पढ़ लिए, अंग पढ़े। अब वाक्य के मुख्य रूप से दो भेद है। एक तो रचना के आधार पर, कंस्ट्रक्शन बेस, वाक्य को किस तरह से निर्मित किया जाए, और दूसरा है वाक्य किस तरह का अर्थ देगा इस आधार पे। तो अर्थ के आधार पे जनरली 8 प्रकार के वाक्य होते हैं और रचना के आधार पे 3 तरह के वाक्य होते हैं। पहले हम रचना के आधार पे पढ़ेंगे क्योंकि इससे ज्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं इन दिनों, और उसके बाद हम अर्थ के आधार पर वाक्य के जो 8 प्रकार हैं उनको पढ़ने वाले हैं। अर्थ के आधार पे 8, रचना के आधार पे 3, सरल, संयुक्त, मिश्र। पहले हम रचना के आधार पे वाक्य के भेद पढ़ने वाले हैं। कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, रचना के हिसाब से वाक्य 3 प्रकार का होता है। एक ऐसा वाक्य होता है जिसमें एक क्रिया होती है, एक ही कर्ता होता है, एक ही कर्म होता है। जनरली हो सकता है कई में कर्म होता ही ना हो। इस प्रकार के वाक्य जो होते हैं वो सरल वाक्य कहलाते हैं। दूसरा प्रकार है संयुक्त वाक्य। नाम से ही पता चल रहा है कि कुछ जोड़ा जा रहा है, कुछ संयुक्त किया जा रहा है। क्या दो सरल वाक्यों को जब किसी योजक शब्द के द्वारा जोड़ दिया जाता है तब संयुक्त वाक्य बनता है। ध्यान रखिए, ये कॉन्सेप्ट है और ये क्लियर होना जरूरी है। अगर इतना सा ही क्लियर है ना, तब भी आप इस लेवल डीएसएसबी लेवल के एग्जाम के जितने भी वाक्य से रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं, अगर वाक्य भेद पहचानने के रचना के आधार पे, वो आपके सही हो जाएंगे। संयुक्त वाक्य ऐसा वाक्य जो दो सरल वाक्यों से जुड़ा हुआ होता है किसी एक योजक शब्द के द्वारा। अगर हम उस योजक शब्द को निकाल दें और उस जगह फुल स्टॉप लगाएं तो दोनों वाक्य एक अर्थ प्रदान करेंगे, क्योंकि सरल वाक्य अपने आप में एक सार्थक शब्दों का समूह होता है। सरल वाक्य अपने आप में एक संपूर्ण वाक्य। क्लियर? तो जब हम योजक शब्द को हटा देते हैं, योजक शब्द क्या क्या, मान लीजिए और आया, मैं खेलने गया और राधा टीवी देखने चली गई, अब अगर मैं और को हटा दूं, मैं खेलने गया, फुल स्टॉप, एक पूरा वाक्य है, एक सरल वाक्य है, पूरा का पूरा अर्थ दे रहा है, कहीं कुछ भी कंफ्यूजन नहीं है। राधा टीवी देखने चली गई, मैंने आगे का पोर्शन हटा दिया और के बाद से एक नया वाक्य बना लिया, राधा टीवी देखने गई, फुल स्टॉप, एक पूरा वाक्य बना। अब मैं वापस से क्या कर रहा हूँ, इसको संयुक्त बना रहा हूँ। अभी ये दो सरल वाक्य बन गए, अब इसको वापस संयुक्त बना रहा हूँ, बीच में और लगा दिया। और क्या है, योजक शब्द है। मैं खेलने गया और राधा टीवी देखने चली गई। बताइए वाक्य का कौन सा प्रकार है? सिंपल सी बात, दो सरल वाक्य किसी योजक शब्द के द्वारा जब जुड़ते हैं तो संयुक्त वाक्य का निर्माण करते हैं। क्लियर? बात समझ में आई जो मैं कहना चाह रहा था? इस कॉन्सेप्ट से भी आप वाक्य पहचानने वाले किसी भी सवाल को हैंडल कर सकते हैं। अब सोचिए, मिश्र वाक्य के बारे में पढ़िए भी मत, मान लीजिए सिर्फ आपको कॉन्सेप्ट समझना है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, तीसरे को छोड़ दीजिए, वो अपने आप क्लियर है। इससे बाहर जिस भी प्रकार का वाक्य आएगा वो मिश्र वाक्य होगा। मान लीजिए आप किसी सेंटेंस को, जैसे गांधी जी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, अब इस वाक्य में की ऐसा शब्द है जो आपको लग रहा है कि शायद ये योजक शब्द हो सकता है क्योंकि ये जोड़ रहा है कुछ। गांधी जी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, अब आप की को हटा के वहां फुल स्टॉप लगा दीजिए, गांधी जी ने कहा क्या। अगर मैं ये कह देता गांधी जी ने भाषण दिया, फुल स्टॉप लगा देता, एक वाक्य बनता, लेकिन ऐसा है नहीं। गांधी जी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, अब मैं की के बाद वाले सेंटेंस को अगर रख देता हूं तब उसका एक अर्थ निकल के आ रहा है, लेकिन वो निर्भर है, करेक्ट। जब इसकी शब्द के साथ में हम जोड़ेंगे तभी पूरा वाक्य एक अर्थ देगा सही, क्योंकि पहले वाला पोर्शन जो है की से पहले वाला, वो कोई अर्थ नहीं दे रहा है, और जब अर्थ नहीं देता तो वो वाक्य होता ही नहीं। शब्दों का समूह जरूर है लेकिन सार्थक शब्दों का समूह नहीं है, और वाक्य तभी बनता है जब वो सार्थक शब्दों का समूह हो। तो जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया। दो सरल वाक्य मिलेंगे तो संयुक्त वाक्य बनेगा। सरल वाक्य का मतलब है जिसमें सामान्यतः एक कर्ता हो, एक क्रिया हो, एक कर्म उपस्थित हो, हो सकता है इनमें से एक मिसिंग हो, दो चीजें तो रहेगी रहेगी। इनसे जब निर्मित किया जाता है तो सरल वाक्य बनता है।
जब दो सरल वाक्यों को किसी योजक शब्द के द्वारा जोड़ा जाता है और उस योजक शब्द को हम हटा दें, उस जगह पर फुल स्टॉप लगा दें, तो दोनों स्वतंत्र वाक्य बन जाते हैं, तो वो संयुक्त वाक्य है। अगर जो आपको योजक शब्द लगता है उसको हटा के उसकी जगह फुल स्टॉप रख दिया जाए और दोनों स्वतंत्र अर्थ देने वाले वाक्य नहीं बनते हैं, इसका मतलब वो मिश्रित वाक्य। ये तो था पहला स्टेप आइडेंटिफाई करने का। मैक्सिमम आपके डाउट जो है 60% यही क्लियर हो जाते हैं कि आपको वाक्य का भेद पहचानना है, सरल, संयुक्त, मिश्र। अगर यही इसी लेवल का एग्जाम में क्वेश्चन आए तो आप यहीं से इसको जो है ऑप्शंस को टर्मिनेट कर सकते हैं। पीछे जो ऑप्शन बचता है वो करेक्ट आंसर है। बस आपके अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, क्या व्याकरणिक कोटि से उसको मेजर करना आना चाहिए। मन के हिसाब से मत करना है, वहां पर आपको व्याकरण के हिसाब से काम करना है। 60% क्वेश्चंस इसी से डाउट हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। आपका जो भी डाउट रहेगा वो यहाँ तक आते आते साफ। एक उदाहरण देता हूं, तो ध्यान से देखना। राधा, गरिमा, जानकी और भरत, ये कोमा हटा दो, और भरत मेला देखने गए। बताइए ये कौन से प्रकार का वाक्य है रचना के आधार पर? सरल, संयुक्त, मिश्र या इनमें से कोई नहीं?
सरल वाक्य सर।
और लोग, बाकी लोगों की क्या राय है? एबीसी में कहते हैं लॉक कर दिया जाए।
सर सरल वाक्य।
लॉक कर दिया जाए सर।
करेक्ट, बिल्कुल सही जवाब है। कैसे सरल वाक्य हुआ?
क्योंकि सर इसमें जो उद्देश्य हैं उनके द्वारा जो कार्य किया गया है वो एक ही है, तो इसी इसी इसी
उद्देश्य
उद्देश्य सर ये सारे राधा, गरिमा, जानकी और भरत। हाँ जी सर।
करेक्ट है, बाकी लोग सहमत?
हाँ जी सर।
वाक्य का कर्ता जरूरी नहीं हो कि एक ही नाम हो। बहुत सारे लोग अगर कोई एक काम कर रहे हैं, किसी एक क्रिया को अंजाम दे रहे हैं, तो वो भी एक ही कर्ता गिने जाते हैं, भले ही नाम कितने सारे। अब यहाँ पे मैं चाहे 1000 नाम जोड़ दूं, फर्क नहीं पड़ता है। ये सारे के सारे एक कर्ता के रूप में गिने जाएंगे। राधा, गरिमा, जानकी और भरत एक कर्ता है, एक यूनिट है ये, क्योंकि मिलकर काम क्या कर रहे हैं, एक ही काम कर रहे हैं।
मेला देखने का। ये सारे एक कर्ता के अधीन ही आ रहे हैं। ये उद्देश्य हो गया। राधा, गरिमा, जानकी, भरत, और क्या कर रहे हैं? मेला देखने गए हैं। ये क्या हो गया? विधेय हो गया उद्देश्य। एक ही उद्देश्य एक ही विधेय है, इसका मतलब वो सरल वाक्य है। अब मैं यहाँ कुछ और जोड़ देता हूँ। क्या मान लीजिए सबसे सिंपल और लगा के देख लेते हैं। और मेला देखने गए और क्या कर सकते हैं, एक और नाम जोड़ लेते हैं। और राम नहीं गया, राम का मूड नहीं था इसलिए वो नहीं गया, जानकी चली गई। अब इस और को हटा लो, राम नहीं गया, क्लियर है, एक अर्थ दे रहा है कहीं ना कहीं नहीं गया, एक सरल वाक्य हो गया। इधर मेला देखने गए, अभी अभी हमने प्रूव किया कि एक सरल वाक्य है। जैसे ही और लगा, दो सरल वाक्य किसी योजक शब्द के द्वारा जब जुड़ते हैं तो संयुक्त वाक्य बनाते हैं। बन गया, क्लियर।
जी सर।
अब इससे आगे बढ़ते हैं, पहले इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। सरल वाक्य में एक मुख्य क्रिया होती है, उसे सरल वाक्य कहते हैं। जनरल सी बात है, एक क्रिया को करने वाला कोई ना कोई करता होता होगा। जैसे ये इसलिए लिखा है ताकि आपको कंफ्यूजन ना रहे। जैसे वाक्य है चलिए, यहाँ गायब है करता, हिडन है। आगे बढ़िए, एक क्रिया होती है जहां पर, वहां सरल वाक्य ही होता है। इसमें एक उद्देश्य और एक ही विधेय होता है। विधेय का विस्तार उद्देश्य का विस्तार हो सकता है, तो कोई डाउट नहीं, लेकिन एक उद्देश्य एक विधेय जनरली सरल वाक्य में होता है, उपवाक्य नहीं होते हैं। जैसे एक उदाहरण आपको बताया था, गांधी जी ने कहा कि सदा सत्य बोलो, इस तरीके के जो उपवाक्य हैं वो सरल वाक्य में आपको नहीं देखने को मिलेंगे, फिर वो मिश्र वाक्य बन जाता है। इन वाक्यों में क्रियापद एक से अधिक हो सकते हैं, किंतु मुख्य क्रिया एक ही होती है। जैसे वह फुटबॉल खेल रहा है, हम ऐसे करते हैं इसको, खेल रहा है।
ये मुख्य क्रिया, ये सहायक क्रिया है। सहायक क्रिया को आप समापिका क्रिया भी बोल सकते हैं। बच्चा रोज रोता था, रोना मुख्य क्रिया। मोहन जा रहा होगा, डाकू दौड़ता जा रहा होगा। मोहन भोजन करता चला जा रहा था। मुख्य क्रिया एक ही है, सहायक क्रिया हो सकती है, पूर्वकालिक क्रिया हो सकती है, मुख्य क्रिया एक ही है। ये सभी वाक्य सरल वाक्य क्योंकि इसमें इन सभी में एक ही मुख्य क्रिया है। मुख्य क्रिया के अलावा जो अन्य पद क्रिया के रूप में सहायक बनते हैं वो सहायक क्रिया कहलाती है, जैसा कि आप जानते हैं। अंग्रेजी में is are am was were इत्यादि जो होते हैं, Hindi में रहा है, रही है, रहे थे, ता है, ती है, इस तरीके से रहा था, रही थी, काल के हिसाब से अलग अलग क्रियाएं जो है वाक्य को संपूर्ण करने में सहायता करती है। ये क्रियाएं वाक्य के अंत में जनरली होती है, इन्हें सहायक क्रिया कहा जाता है, हेल्पिंग वर्ब जिनको अंग्रेजी में कहते हैं। जिस क्रिया से वाक्य समाप्त होता है और वही उस वाक्य को वास्तव में वही संपूर्ण करती है, अगर वो ना हो तो वाक्य पूरा नहीं हो सकता है। अर्थ को उसी क्रिया के कारण पूर्णता मिलती है। जैसे राहुल क्रिकेट खेल रहा है, मुख्य क्रिया कौन? खेलना। रहा है क्या है? सहायक क्रिया है। ये सहायक क्रिया वाक्य को सार्थकता प्रदान करती है, लेकिन सब कुछ डिपेंड है इस मुख्य क्रिया पर। इस मुख्य क्रिया के आधार पर ही वाक्य में सब कुछ होता है। वाक्य को पूर्णता तभी मिलती है जब वाक्य में कोई मुख्य क्रिया इस्तेमाल हुई है। अब इस सेंटेंस में से मुख्य क्रिया अगर निकाल दी जाए तो वाक्य का कोई अर्थ नहीं रहेगा। अब काल बदल दिया जाए तो ये सहायक क्रियाएं परिवर्तित हो जाती हैं। जैसे राहुल क्रिकेट खेला, खत्म। यहां पर आपको रहा है इस्तेमाल करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही, क्योंकि सहायक क्रिया ऑलरेडी इसी में इस्तेमाल हो गई है काल के हिसाब से। राहुल क्रिकेट खेलेगा, सहायक क्रिया ऑलरेडी यहां पर इस्तेमाल हो गई है काल के हिसाब से, अतिरिक्त लगाने की आवश्यकता है ही नहीं। लेकिन मुख्य क्रिया आवश्यक रूप से होगी, लगानी ही पड़ेगी। ये सारी की सारी मुख्य क्रियाएं आप जानते हैं।
पूर्वकालिक क्रिया जो मुख्य क्रिया से पहले आती है वो पूर्वकालिक क्रिया होती है। सेकंड, दूसरा प्रकार है वाक्य का संयुक्त वाक्य। राम पढ़ रहा है लेकिन श्याम लिख रहा है। अब सरल और संयुक्त को कंपेयर कीजिए, इस योजक शब्द को हटा दीजिए, इस जगह पर फुल स्टॉप लगा दीजिए, पूर्ण विराम। राम पढ़ रहा है एक सरल वाक्य है, श्याम लिख रहा है सरल वाक्य है। जब दो सरल वाक्य किसी योजक शब्द के द्वारा आपस में जुड़ते हैं तो संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। कोई डाउट है? आपको कुछ शब्द जो है वो दिमाग में एक अलग टोकरी में रखने पड़ेंगे और ये ध्यान रखना पड़ेगा कि संयुक्त वाक्यों में ये वाले शब्द योजक चिन्ह, योजक शब्दों के रूप में इस्तेमाल होते हैं। उसके बाद संयुक्त वाक्य पहचानने का कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको बड़ी आसानी से कर लेंगे। बस ये वाले शब्द जो है एक टोकरी में डाल के किंतु, परंतु, और, तथा, एवं, व, अथवा, या, इसलिए, अतः, अन्यथा, नहीं तो, वरना, ये योजक शब्द है जिनका इस्तेमाल संयुक्त वाक्यों में होता है। यदि योजक अव्यय शब्द को हटा दिया जाए, ध्यान रखना ये सारे के सारे ऐसे योजक शब्द होते हैं, अव्यय होते हैं। अगर इनको हटा दिया जाए तो वाक्य में दो स्वतंत्र वाक्य बन जाते हैं। किसमें? संयुक्त वाक्य में। इन योजक चिन्हों की जगह, शब्दों की जगह पर अगर आप फुल स्टॉप लगा देते हैं तो दो स्वतंत्र वाक्य आपको दिखाई देने लगते हैं, यानी कि दो सरल वाक्य आपको स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं। जब उस फुल स्टॉप को हटा करके उसकी जगह पर योजक शब्द बिठाते हैं तो वही दो सरल वाक्य किसमें बदल जाएंगे? संयुक्त वाक्य में बदल जाएंगे। कोई confusion?
No sir.
उदाहरण देख लीजिए, कुछ ज्यादा जो है कंफ्यूज करने वाले नहीं। राजेश को Hindi पढ़नी है इसलिए वह अमित के घर गया। राम दिल्ली चला जाएगा अथवा यहीं रहकर अपना काम कर लेगा।
मेरे पिता कल आ रहे हैं और भाई जा रहे हैं, इनको ध्यान रखिए, बस इनकी जगह पर फुल स्टॉप लगा दीजिए तो स्वतंत्र वाक्य आपको दिखाई देंगे। ये घर आ गए हैं किंतु थोड़ी देर ही रुकेंगे। तुम्हें चाय पसंद है या कॉफी? अब यहां क्या करना पड़ेगा, इधर से उधार भी लेना पड़ेगा, क्योंकि ये हमने क्या किया है, अपनी सहूलियत के लिए वाक्य को थोड़ा सा सिंक्रोनाइज किया है ताकि हमें लिखना कम पड़े, इसलिए हमने वाक्य को क्या कर लिया, संक्षेपित कर लिया है। तुम्हें चाय पसंद है या कॉफी पसंद है, या ये वाक्य पूरा तब होता जो इस तरीके से लिखा जाता, तुम्हें चाय पसंद है या तुम्हें कॉफी पसंद है, तब जाके वाक्य पूरा होता। वे घर आ गए हैं किंतु वे थोड़ी देर ही रुकेंगे, अब वाक्य पूरा है। हमने सहूलियत के लिए बीच में से कुछ गायब कर दिया है। जब हम दो सरल वाक्यों को मिला करके संयुक्त वाक्य में बदलते हैं तब। क्लियर। मेरे पिता कल आ रहे हैं और मेरे भाई जा रहे हैं। अब बीच में ऐसे ये जो योजक शब्द है उनको हटा के उसकी जगह फुल स्टॉप लगा दीजिए। दो स्वतंत्र वाक्य यानी कि दो सरल वाक्य आपको स्पष्ट रूप से दिखेंगे। जैसे ही आप ये योजक शब्द लगाते हैं आपको एक संयुक्त वाक्य मिलेगा। और जब संयुक्त वाक्य बना रहे हैं ऐसी स्थिति में आप वाक्य को सिंक्रोनाइज या छोटा या संक्षेपित कर सकते हैं। अर्थ वही देना चाहिए। जब आपको बदलने की बारी आती है वाक्य को सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में, तब आप उसके मूल अर्थ को जरूर ध्यान में रखें। मूल अर्थ के हिसाब से आप वाक्य को संयुक्त वाक्य में बदल सकते हैं योजक शब्दों का इस्तेमाल करते हुए। जैसे तुम्हें चाय पसंद है या कॉफी, अर्थ पूरा का पूरा वही दे रहे हैं। लेकिन संयुक्त सरल वाक्य बनाएंगे इससे तो आपको लिखना पड़ेगा तुम्हें चाय पसंद है, फुल स्टॉप। अब या हटा दिया क्योंकि हमने फुल स्टॉप लगा दिया है। दूसरा सरल वाक्य क्या बनेगा, तुम्हें कॉफी पसंद है, क्वेश्चन मार्क चिन्ह। क्लियर है?
जी सर।